प्रिती गुपता और आज आपको दिखाने वाली हूं कीटम छील चोकी आगरा में तो छोड़ा आगे और लगबग डॉलफिन पार्क के थोड़ा और आगे यह मैं हूं और यह मेरी कावाडियां फ्रेंड है जिन्हें बिल्कुल भी धूप में चैन नहीं है इसे में आपको दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है यहां क्या दिख रहा है सामने क्या है सामने जो वाओ वाओ वाट टैलेंट कहां से डूना यह टैलेंट थोड़ी नहीं है तो तो जो आपकी BMW थी कार वो कार रही है अच्छा यह कडिया है यह है यह है ओके हमारी BMW खराब हो लिए है हमारे पास कारवार की मद्होश्यों की खरी है पर साथ के दिन वाए है वागवान टॉकिस से जब आप निकलेंगे केटम ठील के लिए तो आपको भगवान टॉकिस के बाद सिकंद्रा से पहले देखने को मिलेगा यह गुरू द्वारा और उसके बाद यह आ गया हमारा सिकंद्रा अकवर टॉम यह थोड़ी सी जलक आपको दिख जाएगे यहां से यह देखिए अकवर टॉम का यह जो मैंगेट है न वह है ठीक से दिख नहीं रहा है कभी इसका भी ब्लॉग हम अलग से बना देंगे पाइनली हम पहुँच गए हैं स्वागतों सूर सरोबर बज़ी तो पेंड्स हम पहुँच गए हैं कीटम जी यह है इसका गेट मेरी फ्रेंड्स दुलिली आगे निकल गी तो मैं भी जा रही हूं अरे दुग चाओ आपको जो पीछे दिख रहा है वह है टिकेट गर और यहां का टिकेट प्राइस है 30 रुपाई पर परसन लेकिन यहां पे क्या सीन है कि बहुत ज़्यादा चलना पड़ेगा इसके लिए खुद खुद का बाइक कार जो भी है होना चाहिए यह दूर दूर तक दिख रहा है पूरा चंगल चल चल की देखना पड़ेगा पता नहीं तहाँ इतना चलना पड़ेगा मैं यहां पर देखना है यह बालू बालू का 20 रुपे टिकेट अलग से था तो मैंने लिया ही नहीं मैंने सोचा रानू को देख लूँगी तो बालू को देखने का मनी नहीं होगा कि बहानो जब तो सिलो करें तर क्या है कि पीछे गार्डन है लेको वह मुवी नहीं है राज राज ममी बहुत खतनाक जंगले बंदर कम है यह कि यहां से भी रोड है बट हमें इदर नहीं जाना है कम से कम दो किलो मीटर अभी हमें चलना है पैदल पैदल तो जिस चीज के लिए हमें इतना चल रहे थे इतनी कड़ी दूर से महनत कर रहे थे फाइनली बोद्दिक गई ठीड़ी लमी ओसम ना वाओ वाओ इतना अच्छा लगदा है इसमें आवाज है क्यों आरी इतनी कितना दूर तक मानी है अब का जा रही हो अभी हमें और चलना है यहां पर दो तीन रास्ते हैं और हमें इस तुरी रैट लॉटर गेट लिए यहां से एंट्री करना है अंदर की ज्यादा दूर नहीं है थोड़ी दूर और चलना है बस कर दो आई यहां यहां वाम अटाऑर कर लाँ तक हैं टूर हमें इए करे दूर को यहाला थे सिंदल प्रूर आई कर वाल प्रूर आना है और रही है। तो हम पहुंच गए हैं डाइटर टावर यह जो आपको रास्ता दिख रहा है यहीं से अमें सीधी अंदर जाना है सांती चलो अंगी तरब देखना ही मत है हाँ यह दिखा दू है यह दिखा दू है वाव यहां इच्छा लगा वीडियो बना नेगी है बहुत वहरे नुदी की वीडियो ही होती है पॉने में पॉने में दूदी की तौबाज नहीं निकल लगा है घर्मा क्या हुआ गर्मा तो डर गई कर्मा कह रही है क्या कोई थिखने नहीं यह पर लोग नहीं अब अब क्या करोगी इस वाओ जैसे गाउं पर आती थी ना जो भी यह बड़ा खतर नाक है लानू कहा ले जा रही है लानू आजो भी चाहरी है के लिए फसेगी देखके आना काटे है कुछ है आगे तो यहां से भी हमें जील दिख रही है लेकिन हमें आके जाना है आगे एक टावर है जहांसे हम उचाई से पूरी जील को देख सकते हैं यह ट्रिप हमें कहीं महेंगी न पड़ जाए कुस्ता हमें तो दूर दूर दा कुछ नहीं दिख रहा है यह हमारी गाइडर बिल्कुल भी अच्छी नहीं है एक तो हमसे चला नहीं जा रहा क्या है तावर तू चलो ना प्रीज चलो हमें आके जानना सेफ नहीं लग रहा है तो हम यहां से लॉट रहे हैं किटम चील के पीक पॉइंट पर जहां से हम अच्छे से देख सकते हैं देखे यहां दूर दूर तक स्रीप पानी दिख रहा है देखे मगर मचना आजाए मैंने देखा था एक वीडियो में औरे था आणे मारके आपध के रहा है है जया हमा आखे ए-स मुझे आट पनाट रहा है यह पानी की आवास सुन रहे है यह सुनके तो मुझे ओर डलाखताया आलगतायां सब्सक्राइस में फत्तक्त्र आई क्या होगा अंदर एक बार दूब की देखो फ्रेंड्स अभी सेलफी पॉइंट की तरह सेलफी यह देखो कितना गहरा पानी है जिसमें यह दोनों खड़ी हुई है और यह मोनी है जो जहां हाँ यह हमें जहां जंगल में लेकर आई यह दूबो नहीं साधी की पुरिया तो किला दो आजाओ नहीं यह देखो यह देखो यह तो टैड़ने लागा बना अच्छे से कि नहीं यहां से वो टावर दिख रहा है जहां से हम लॉट आई तो अब हम रिटन जा रहे हैं हमें बहुत तेज प्यास लग रही है तनी धूप जो पट रही है यहां पानी पीने के लिए नल लगा हुआ है आरो का पानी है यह तो प्रेंस यहां अकेले आना बिल्कुल भी शेफ नहीं है क्योंकि पहला तो जंगली जानमरों को डर फिर यहां मतलब हो सकता है दूपे इस वज़े से कोई भी नहीं दिख रहा है बहुत कम लोग दिख रहे हैं हम लोग घुमली है हम लोग जा रहे हैं बापस देख रहा है उस पूरे में जंगल है पेड़ पौदे और बंदर तो सब जगह है इधर भी बैठा है बंदर और उनका कुछ भरोसा नहीं कप काट ले हैं यह देखो जूएं डूनते हुए एक दूसरे गया आए अच्छ वोड़ जूल रहे है इदेखो मोर अच्छ वोड़ देखके वर्ल याइफ लेम सोग यह नहीं पता मुझे कि क्या है बड़ ऐसा दिख रहा है यह गार्डन है हम बस बापस एक्दम गेट पर आ गए हैं बापस अब हम बापस जा रहे हैं तो कैसा लगा आप सबको कीटम जील घूम कर बताइए जरूर कमेंट करके लाइक करें प्लीज प्लीज जो बैल आइकन है यह उसको जरू प्रेस करें